नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं MARKING के बारे में। तो आइए चालू करते हैं MARKING। MARKING तो बाजार में उपलब्ध मूल कच्चे पदार्थों को उपयोगी वस्तु में बदलने के लिए विभिन्न स्थानों पर कटिंग करके धातुओं को हटाया जाता है। धातु को हटाने से पहले बेसिक स्टॉक पर चिन्ह कर ली जाती है, जिससे यह मालूम हो जाए कि किस भाग से कितनी धातु को हटाना है। इसके लिए धातु को ड्राइंग के अनुसार कार्यखंड पर केंद्र बिंदु, केंद्र रेखा, बाउंड्री लाइन आदि खींच ली जाती है। इसी कार्य को चिन्हन या MARKING करना कहलाते हैं। MARKING तो MARKING MARKING करने से पूर्व जॉब की सतह को निम्नलिखित पदार्थ से MARKING मीडिया के रूप में उपयोग में लाए जाते हैं, जो है साधारण ब्लैक बोर्ड चौक, ततिया, अभिन्यास डाई या लेआउट डाई या श्वेत लेप या वाइट कोटिंग। साधारण ब्लैक बोर्ड चौक, यह चूने से बना साधारण ब्लैक बोर्ड चौक होता है। इसको जॉब या कार्यखंड की सतह पर पानी में भिगोकर लेप कर दिया जाता है तथा लेप सूखने के बाद सतह पर MARKING की जाती है। इसका उपयोग ढलवा लोहा तथा इस्पात की खुरदरी सतहों पर MARKING करने के लिए किया जाता है। तृतीया ब्लू वाइट्रल, यह पानी में नीला थोता होता है। नीला थोता यानी कॉपर सल्फेट। इसमें गंधक के अम्ल की भी कुछ बूंदें मिली होती हैं। इसको इस्पात की सतह पर लगाने पर सतह का रंग तांबे के समान चमकदार हो जाता है। इसका उपयोग करने से पहले जॉब की सतह को अच्छी तरह से साफ कर लेना चाहिए और इसका उपयोग फिनिश सतह पर ही करना चाहिए। अभिन्यास डाई, यह एक प्रकार की स्याही रंग जैसा द्रव होता है जिसे धातु की सतह पर ब्रुश की सहायता से लगाया जाता है। जब जॉब की सतह पर आसानी से लगाया जा सकता है तथा जल्दी सूख जाता है। इसको जॉब की सतह पर आसानी से उतारा भी जा सकता है। इसका उपयोग करने से पहले जॉब की सतह पर तेल ग्रीस ना लगा हो, इसलिए उसको साफ कर लेना चाहिए। MARKING करने की विधियाँ, तो MARKING करने के लिए जो विधियाँ उपयोग में लाई जाती हैं वो निम्नलिखित हैं। निर्देश लाइन विधि या डेटम लाइन विधि, केंद्र रेखा विधि, सेंटर लाइन विधि, टेम्पर्ड व MARKING मेथड। धन्यवाद।